योगी जी को हरवाएंगे गोरखपुर के उस मठ में ही।
अब के जो है जाट और मुस्लिम सब मिलके एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं।
अच्छा,
अब के इनका कुछ नहीं हो पाएगा।
ये लोग उस बात को क्यों नहीं कह रहे कि मुसलमान भी जो हर हर महादेव का नारा लगा रहे हैं? तो सिर्फ ये इन्होंने तोड़ने की बंटवारे की राजनीति करी है आपस में।
पूरा लगा दिया।
बुरा लगा दिया, मजा ले रहे हैं।
अच्छा, आपकी बार क्या क्या मुद्दा चलेगा बताइए, क्या आप
तो भैया मुस्लिम मुस्लिम और जाट सब बिरादरी एक जगह होकर हाँ बिल्कुल चैलेंज है।
चैलेंज? नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान एक बार फिर से बिजनौर में ये प्रोग्राम आपको दिखा रहे हैं। इस वक्त लगातार हम बिजनौर में हैं दो तीन दिनों से, और ये विधानसभा चांदपुर है। विधायक यहाँ पर bjp से है। अब देखना यह है कि bjp के विधायक ने कितना विकास किया है चांदपुर विधानसभा में। तो तमाम बिजनौर के लोग, बिजनौर के वासी, बिजनौर के बड़े बुजुर्ग हमारे साथ गांव के मौजूद हैं। तमाम लोगों से एक एक करके बातचीत करने वाले हैं। क्या नाम है सर?
कुलदीप चिकारा।
हाँ कुलदीप जी, बताइए कैसे लगे विधायक जी और कैसा लगा विकास साढ़े चार सालों का?
बस हमने तो सूरत देखी ना क्षेत्र में, यहाँ दिखाई नहीं रही।
अच्छा, विधायक जी आए नहीं हैं?
हाँ ना, कमलेश कमलेश सैनी
क्या नाम बताया? कमलेश, कमलेश सैनी। तो सैनी जी आए नहीं हैं?
ना।
तो सैनी जी को बनाया था, बड़ी मेहनत से आपने बनाया होगा चुन चुन के भैया कि भैया वोट दे रहे हैं, क्या सोचा था?
मैं यही सोचा था कि भाई जो बढ़िया काम करेंगे, लेकिन ये तो अपने वादों पर कोई खरे नहीं उतरे।
हाँ, अच्छा,
हाँ, सब वादे इनके झूठे निकले।
हाँ। अच्छा, योगी जी की सरकार कैसी लगी? साढ़े चार साल हो गए हैं।
सरकार तो बस ऐसी सरकार तो आई ना जैसी आई, इसने तो किसान का बिल्कुल मटिया मेट कर दिया।
अच्छा, किसानों को मटिया मीट कर दिया।
हाँ हाँ,
ए, योगी जी तो कह रहे हैं, कल ही कल ही कह रहे थे कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस करके सुबह सुबह कि भैया सबका पेमेंट हमने करवा दिया।
नहीं कहाँ करवा दिया। हम भिलाई शुगर मिल पड़ रही है हमारे यहाँ, बताओ अभी जो जनवरी का पेमेंट हुआ उसका।
तो योगी जी सवाल है।
हाँ सवाल है, उनको नहीं पेमेंट क्या, जो हमारा बकाया है उसे दिलवाओ।
साढ़े चार सालों में bjp वनवास काट के तो उत्तर प्रदेश में लौटी थी, तो साढ़े चार साल में मौका दिया, साढ़े चार साल बीत चुके हैं, छह महीने बाद जो है फिर से चुनाव है, तो क्या सोच रहे हैं आप लोग कि फिर से मौका दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा?
नहीं, यहाँ तो राष्ट्रीय लोकदल की, हाँ राष्ट्रीय लोक, हाँ आर एल डी है यहाँ, और कुछ नहीं है ना, ना बिल्कुल नहीं।
अच्छा, आरएलडी और कुछ नहीं। तो योगी जी पसंद नहीं आए हैं? बिल्कुल बिल्कुल नहीं।
किसी एक वादे पर खरे उतरते तो सोचा जाता, अभी ये तो एक पर भी खरे नहीं उतरे।
हाँ, एक पे भी नहीं उतरे।
इन्होंने इतने वादे करे, जो इन्होंने वादे करे थे कि हम जो हर साल जो है दो लाख दो करोड़ लोगों को
वो मोदी जी का वादा, मोदी जी।
नहीं, मोदी तो अब है तो योगी जी भी मोदी के ही उसमें जो है, ये भाई वो केंद्र की सरकार है, ये उत्तर प्रदेश की सरकार है।
अच्छा, ये मोदी जी ने कहा था पिछली बार, खैर योगी जी के चुनाव पे चुनाव हुआ नहीं था, मोदी जी के चेहरे पे चुनाव हुआ था, तो मोदी जी ने कहा था कि हमारी सरकार बनाई तो डबल इंजन की रफ्तार और तेज होगी।
नहीं तो रफ्तार तो कम हो गई इनकी। हाँ रफ्तार रफ्तार तो कम हो गई, रफ्तार तो अब लोकदल की चलेगी।
अच्छा, कम हो गई। अच्छा, तो क्या?
हाँ यहाँ कुछ नहीं होने का, यहाँ सब लोकदल चलेगा अब।
अच्छा, किसानी का मुद्दा सबसे हावी।
हाँ हाँ, किसानी का मुद्दा क्योंकि हमारे तो देश की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित है। यहाँ जो है अस्सी परसेंट किसान है, तो किसान को कोई भी लाभ किसी तरीके का नहीं मिला, तो अब किसान और क्या करेगा? वो तो किसान मजदूर की जो सरकार है उसे चुनेगा, राष्ट्रीय लोकदल को चुनेगा।
अच्छा, तो मोदी जी आएंगे फिर से प्रचार करने?
बड़े आओ, ये तो ये जुमले, ये तो जुमले, ये तो जुमलेबाजी थी, वो चल गई, अब नहीं चलने का कुछ।
ऐसा नहीं जादू की छड़ी चलाए फिर आप लोग फंस जाए।
हाँ
अच्छा, नहीं, एन मौके पता लगा जादू की छड़ी चला दे।
ये हटने वाले नहीं है। भाई एक बात बताओ, हमारे भाई ताऊ चचा वहाँ आंदोलन में बैठे नौ माह हो गए, क्या इन्होंने उन किसानों के बारे में सोचा कुछ? उनके बारे में सोचना चाहिए था भाई, एक बार जाकर बात करते उनसे। जब हमें ज़रूरत नहीं किसी चीज़ की, कोई ज़बरदस्ती थोप रहे हैं, हमें ज़रूरत है कि हमारी बिजली का रेट कम करो, है नहीं?
हाँ बिल्कुल, जो जरूरत है वो करने चाहिए।
तो जो ज़रूरत है उसे करना ही रहा, जिसकी ज़रूरत नहीं है उसे हम पर ज़बरदस्ती थोप रहे हैं, तो हम कहते हैं ना आगे उम्मीद कर लेंगे।
चलिए आप आप भी आज इधर ही आ जाइए, इधर आ जाइए। क्या नाम? हाँ क्या नाम है?
धीर सिंह।
धीर सिंह जी। अच्छा तो ये बताइए कि क्या लगता है कि योगी जी की सरकार कैसी लगी, जरा डिफाइन कीजिए, बताइए जरा।
योगी की सरकार सब में फेल सरकार, इससे बुरी सरकार आई नहीं कभी आज तक।
अच्छा
ये कोई काम ही नहीं उसका।
अच्छा, ऐसा क्यों लगा आपको? हम्म
विकास बताओ क्या विकास? चूल्हे बांट दिए, सिलेंडर बांट दिए,
तो बढ़िया किया ना?
हैं भाई चल तो रहे ना भैया।
हैं? अच्छा चल नहीं रहे आप।
वो तो भैया एक हज़ार का हो गया अब जा भर का, तो एक हज़ार का हो गया अब।
हाँ
अब बेचारे रोटी सेक रहे हैं, हाथ चूल्हे पे सेक रहे हैं अपने।
अच्छा, मोदी जी ने कहा था भाई सबका साथ और सबका विकास नारा दिया था, कहा था भैया हम।
भैया ये तो मैं भी क्या तो मैं सारे गांव को मालदार कर दूंगा, मुझसे कैसा हो जाएगा मालदार कहाँ? तो मोदी कहता सबको मालदार कर देगा भाई। क्यों भैया?
हाँ।
ये सब झुट्टे हैं, इतना जुमलेबाज आदमी हमने कभी देखा भी नहीं।
अच्छा तो ये बताइए कि जिस तरीके से आ, योगी जी आ, कह रहे हैं कि साढ़े तीन सौ सीट जो है, आपने सुना ये बयान सुना अभी?
हाँ सुना है।
योगी जी कह रहे हैं साढ़े तीन सौ सीट लेकर आएंगे अब की बार, जो है पूरी तैयारी कर रखी है।
हाँ हाँ, वो साढ़े तीन सौ कह रहे हैं, अखिलेश चार सौ कुछ कह रहा।
हाँ
अब चार सौ जामो है या तीन साढ़े तीन सौ जामो है या इसको सौ रह जा,
तो साढ़े सात सौ हो गए तो, हैं?
<laughs> तो इसको सौ रह जाएंगे फिर।
तो सात सौ हो गए सीट।
इनका सफाया हो जाएगा आपको।
अच्छा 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 चलिए चाचा, आप क्या नाम है?
ये कितने जोर लगा लो, गठबंधन बहुत मजबूत होकर लड़ेगा आपको चुनाव।
धर्मवीर सिंह।
हैं? चाचा ये बताइए क्या क्या लगता है, जब कह रहे हैं सब लोग ठीक है, सही बात है, सही कह रहे हैं, तो योगी सरकार से परेशान हो गए?
हाँ सही कह सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। योगी जी अगर इतने फेमस आदमी हैं तो अपने उत्तराखंड से लड़कर देख लो, वो तो वहाँ भी नहीं बनने के, यहाँ तो बनेंगे क्या?
अच्छा
हाँ उनके सामने भी कोई बहुत बड़ा आदमी आने वाला है, चिंता करने की जरूरत ना हो, गोरखपुर में ही हरावेंगे।
अच्छा, गोरखपुर में हराएंगे, हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल चैलेंज है, पक्का।
चैलेंज? अच्छा हाँ, तो गोरखपुर पहुंचेंगे हराने के लिए?
हाँ गोरखपुर तो अभी जा रहे हैं हम इसी महीने में।
अच्छा, इसी महीने जा रहे हैं।
हाँ महापंचायत होगी गोरखपुर में,
अच्छा तो ये बताइए कि कौन कौन चेहरा जाने वाला है गोरखपुर में?
क्यों बता दें अभी पहले ही, पकड़ का बंद कर लिया इन्होंने तो क्या होगा।
अच्छा पहले नहीं बताएंगे। अच्छा पकड़ के बंद कर लेंगे।
हाँ अभी पीछे आपने देखा नहीं, आप पत्रकार हैं, पता नहीं आपको कितना जोर लगाया उसने, कह दिया था वो जो फिल्म स्टार था वो लड़ने को कह रहा था, उस पर दबाव बना दिया इन्होंने, तो अभी नहीं बताने के एंड टाइम पे खड़ा होगा।
हाँ हाँ हाँ
हाँ
अच्छा, तो एंड टाइम पे पत्ता खोलेंगे।
नाम, हाँ नाम नहीं बताने के।
अच्छा
योगी जी को हरवाएंगे गोरखपुर के उस मठ में ही।
अच्छा, तैयारी ये है पूरी।
हाँ पक्की पक्की पक्की।
तो अच्छा ये बताइए कि जैसे वो साढ़े तीन सौ सीट का वादा कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि भैया योगी जी।
अब योगी कहने लगे मुझे एक हज़ार सीट मिल जाएंगी और सीट है चार सौ तीन, तो कोई इस बात की गारंटी थोड़ा ही ले रखी किसी ना कि इतनी सीट मिलेंगी।
हाँ हाँ
सीट ना मिलने की।
अच्छा ये बताइए कि जैसे पिछली बार आपने बड़े उम्मीदों से चुना होगा सरकार को।
हमने ना चुना ऐसा पिछली बार भी ना दिए हमने वोट।
पिछली बार भी ना दिया।
ना ना हमने ज़िंदगी में दिया ही ना इस पार्टी को।
अच्छा।
हमें पता है पार्टी कैसी है। हिंदू मुसलमान को लड़वाव। अगर ये मुजफ्फरनगर में काटना होता तो मोदी जी का बस और मैं आगे बना कहता बनता ही ना मोदी भी। हाँ और ये पेदे में काटना हो तो योग्य भी नहीं बना था। एक पेदे में मरवा दिया था एक आदमी इन्होंने।
अच्छा।
हाँ हिंदू मुस्लिम करा दी थी।
अच्छा आपकी बार क्या क्या मुद्दा चलेगा बताइए क्या आप?
तो भैया मुसलमान मुस्लिम और जाट सब बिरादरी एक जगह होकर चुनाव लड़ेंगे।
अच्छा ये बताइए कि एंड टाइम पे ऐसा कोई मुद्दा लेकर आ जाते हैं ये लोग।
अब का हमने पक्का तय कर लिया कि कोई किसी की इनकी बात को सुनी हुई मत ना।
अच्छा कोई भी मुद्दा आ जाए कितना बड़ा मुद्दा?
हाँ कोई भी मुद्दा ले आओ, कितना ही बड़ा मुद्दा ले आओ, क्या किसी का कत्ल करवा दियो ये।
अच्छा पंद्रह की जगह तीस लाख भी मिल जाए तब भी नहीं।
हाँ पड़ा ना कुछ भी नहीं
पंद्रह पंद्रह ये हमें पाँच ही मिल दिलवा दो, दस पंद्रह तो बहुत बड़ी बात है, पाँच ही लाख दिलवा दो हमें।
हाँ हाँ
दे रहे, किसी को नहीं दे रहे। ये रुपए भी वापस ले लो, हमारे फसलों का मूल्य दिलवा दो इनसे। जौन साहब ने गन्ना घेर रखा उसके पैसे नहीं बता रहा है भाई साहब ने भी जनवरी का पेमेंट हुआ बिलाई मील का।
अच्छा उन्होंने कहा था, जैसे मोदी जी ने कहा था, मोदी जी कह रहे थे कि भाई पंद्रह पंद्रह लाख जो है सबके अकाउंट में वादा तो नहीं किया था, उन्होंने कहा था कि पंद्रह पंद्रह लाख का मुनाफा हो जाएगा सभी लोगों को।
भाई साहब पंद्रह लाख का मुनाफा नहीं है तो पंद्रह पैसे का भी नहीं हुआ, और ले लिया जो है अपने पास से, सारा चला गया है।
अच्छा चला गया।
अब बताओ आप क्या करें सरकार में?
नहीं अगर जैसे चुनाव में इनसे कह रहा जैसे पूछ रहा था कि कुछ भी कुछ और ऐसा कुछ लेकर आते हैं एकदम से और एकदम से लोग फिर बहक जाए भैया मोदी मोदी करने लग जाए फिर।
बिल्कुल नहीं बहकेंगे इस बार, बिल्कुल नहीं बहकेंगे।
हाँ
बहकने की एक उम्र होती है, अब वो निकल चुकी है।
निकल चुके हाँ बताइए।
मैं बताऊँ एक बात लाने वाले हैं ये भी दो चार दिन में गन्ने का रेट डिक्लेयर करने वाले हैं। तो इन्होंने चार साल से तो करा नहीं, अब ये क्या है एक हज़ार रुपये कुंटल का भी रेट कर लियो वोट जब बिना देने के इन्होंने।
अच्छा भैया क्या तीन सौ पच्चीस का रेट चल रहा है?
हाँ एक बात और कही पहले इन्होंने, तीन सौ पच्चीस का रेट, तीन सौ पच्चीस का रेट नहीं देने के, नहीं देने के।
हजार कर दे तब भी वोट नहीं देंगे हैं? देखिए भैया यहाँ तो किसान अड़िग हो चुके हैं कि भैया रेट भले ही हजार कर दो वोट नहीं मिलेगा। अब अब समझ गए किसान है।
नहीं बिल्कुल पहले से करना था ही ना, जैसे सरकार बनी थी जब ही इन्हें रेट बढ़ाना था। अब संजीव बालियान कह रहा है कि तीन सौ साठ रेट का तो होना ही चाहिए। आज का ये पेपर में अमर उजाला में दे रखा कि तीन सौ साठ रुपये का रेट तो होना ही चाहिए। अब क्यों कह रहे हैं भाई तीन सौ साठ का होना चाहिए, पिछले साल क्यों ना है कर देते, दस दस बीस बीस रुपए बढ़ाते रहते।
साढ़े चार साल तक में होना चाहिए कभी भी कर देते हैं।
तो ये तो भैया तुरंत का नफा देखना चाह रहे हैं, इन्हें वोट देने के ना, बात खत्म।
चलिए क्लियर कर दिया भाई, बात खत्म, वोट वोट नहीं देने मिलने का इनको। हाँ जरा बताइए
खत्म हो गई तो कहानी, खत्म बिल्कुल।
आप ही हजार रुपए कुंटल पे भी नहीं,
अजय चाहे दो हज़ार दी तो भी वोट नहीं मिलना ना जी, बिल्कुल नहीं।
दो हजार कुंटल पे भी नहीं, पंद्रह के जगह डबल, एक का डबल तीस।
इधर हटाना ही इन्हें हटाना ही है, इन्हें हटाना ही है, हटाना ही है।
अच्छा अच्छा
देखो पहली बात बताऊँ, अखिलेश की लोगों ने पहले तो बुराई करी, अखिलेश हट गया, मगर जो काम अखिलेश के थे वो योगी से नहीं हुए।
अच्छा हम्म हम्म
एक सौ आठ चल रही है, एक सौ कौन सी दूसरी हो, एक सौ बारह चल रही है,
हम्म
एक सौ नंबर चली थी, इन्होंने एक सौ बारह कर दी और उसमें सुधार कुछ नहीं है।
एक सौ नंबर चल रही है।
पहले सौ नंबर एकदम मिल जाता, अब एक सौ बारह में जो बहुत देर लगा।
काम बहुत है, अखिलेश ने बहुत काम करा।
अच्छा, काम अच्छे किए।
हाँ, इसका कोई काम ही नहीं है।
नहीं, नहरों का सरकारी कुओं का पानी फ्री करा अखिलेश ने, इन्होंने वही परिपाटी चलाई, इन्होंने अलग से कोई काम किसान हित में नहीं करा
अच्छा, ये बताइए कि Mayawati कांग्रेस कहीं उत्तर प्रदेश में नजर आ रहे हैं कहीं?
ना है तो और किसी का नंबर ही नहीं, सिर्फ है राष्ट्रीय लोकदल। हाँ हाँ, राष्ट्रीय लोकदल।
अच्छा, राष्ट्रीय लोकदल।
और बाकी जो हमारे जैसा भी कुछ अब ये देख रहे हैं, जो किसान हित की बात करेगा, जैसा राष्ट्रीय लोकदल पहले से ही करता आया है, तो किसान राष्ट्रीय लोकदल के साथ हैं और मजदूर भी साथ हैं, क्योंकि किसान की आमदनी बढ़ेगी तो मजदूर की भी आमदनी बढ़ेगी, मजदूर को भी मजदूरी मिलेगी। अब जब किसान खाली हाथ बैठा तो वो मजदूर को क्या देगा, मजदूर अपने घर बैठा।
अच्छा, ये बताइए कि जैसे ये आंदोलन लगातार चल रहा है तो आठ नौ नौ महीने दसवां महीना होने जा रहा है आप, तो क्या लगता है दो हज़ार, जैसे टिकैत साहब कह रहे हैं दो हज़ार बाईस चौबीस तो लगातार आप लोग सपोर्ट करते रहेंगे?
बिल्कुल, ये तो पूरी सपोर्ट हो गया, तो आन बान शान का मामला हो गया। जब ये हटने को तैयार नहीं तो किसान क्यों हटेंगे? किसान भी नहीं हटने के। जो जायज मांग है वो अपनी मांग के लिए अड़ी बैठे हैं। ये तो लोकतंत्र में आवाज़ उठाने का अधिकार है हर आदमी को।
अच्छा, ये बताइए कि जिस तरीके से आ, राकेश टिकैत ने एक नारा लगाया कि आ, अल्लाह अकबर हर हर महादेव का नारा लगाया गया, उसको लेकर काफी बीजेपी में बवाल चल रहा है,
यो तो इनका आईटी सेल है, तो तोड़ मड़ोड़ का बात बनाते हैं, वहाँ कुछ नहीं हुआ। उन्होंने जो है ये यही कहा कि गंगा जमुना तहजीब का क्षेत्र है, यहाँ पहले तो भाईचारा कायम रहा हिंदू मुस्लिम एकता का। बाबा टिकैत के टाइम से नारे लगते चले आए और ये नारे लगेंगे। ये तोड़ने का काम कर रहे हैं देश को और हम जोड़ने का काम करेंगे। जैसे नारे पहले लगते रहे थे ऐसे ही हर हर महादेव अल्लाह अकबर के ऐसे ही आज भी लगेंगे, दोनों साथ साथ चलेंगे।
दोनों साथ साथ चलेंगे।
उसके बाद में अब इन्होंने ये बात तो तोड़ मोड़ के लगा दी राकेश टिकैत जी की, लेकिन मैं बताऊं उसके साथ में ही हमारे एक मुस्लिम नेता हैं गुलाम मोहम्मद जौला, जौला गांव के बुजुर्ग आदमी हैं, उन्होंने जो है कल ही बयान दिया है और परसों भी दिया था। उन्होंने हर हर महादेव जो अपने माइक के माध्यम से जो प्रचार करा, ये लोग उस बात को क्यों नहीं कह रहे कि मुसलमान भी जो हर हर महादेव का नारा लगा रहे हैं। तो सिर्फ ये इन्होंने तोड़ने की बंटवारे की राजनीति करी है आपस में, वो अब आगे नहीं होने वाली बिल्कुल भी। हम किसान हैं और जो हमारी बात करेगा उसी के लिए हम वोट करेंगे और वोट के लिए हमें दिख रहा है राष्ट्रीय लोकदल से अच्छा दूसरी कोई पार्टी नहीं है।
चलिए देखिए, ये आ, वो बातें हैं गांव की जो तहजीब की जो पुरानी चली आ रही है, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो चाहे सिख भाई हो, तमाम हो, सभी इंसान है और सभी को साथ लेकर चलना है। चाचा आपको क्या नाम है?
रोहता सिंह।
है? तो इसी गांव से सब हैं?
हाँ
क्या लगता है आप लोग तो बात काफ़ी देर से सुन रहे हैं, क्या लग रहा है? हैं?
लगी हो रहा सब लोग दल के आदमी है।
अरे सब लोग तो लगा रहे हैं।
हाँ, भाजपा का वोट नहीं है कोई भी ना ना बिल्कुल नहीं है ना दे मैं भाजपा को।
अच्छा, भाजपा का वोट ही नहीं है। अच्छा अच्छा, तो ये बताइए कि बिजनौर के आसपास के क्षेत्र में घूम रहे हैं तो यहाँ पर सब किसानी का, सब किसानी से जुड़े हुए हैं,
हाँ, सब किसानी से जुड़े हैं जो किसान वो तो सभी किसानी से हैं।
तो सभी आरएलडी और किसान यूनियन से हैं, किसान को सपोर्ट कर सपोर्ट कर रहे हैं सब लोग।
हाँ हाँ, सबकी यूनियन यूनियन को सपोर्ट कर रहा है। हम्म।
अच्छा, ऐसा कहा गया था कि भाई महापंचायत में सबसे ज्यादा बिजनौर से ही लोग गए थे।
बिजनौर तो काफ़ी लोग गए थे, हमारा गांव से भी गए थे। हाँ भाई यो तो अंदाज नहीं कहा जाता, मतलब यो अगर दस पाँच तो गए थे खैर जरूर।
अच्छा, कितने लोग गए थे गांव से? मतलब ऐसे ही? अच्छा, हर गांव से।
हाँ हाँ।
कम से कम यहाँ से सौ डेढ़ सौ आदमी गए हैं जी।
अच्छा,
हाँ, यहाँ से बहुत आदमी गए, आदमी की कोई लिमिट नहीं होती।
आ, आप भी गए थे?
जी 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 बिल्कुल।
चलिए एक चाचा रह गए हैं, इनसे भी आप बातचीत कर लेते हैं। ये आके काफी धूप थी इसलिए आके मोटरसाइकिल पे बैठ गए थे। इसका क्या नाम है?
हाँ शेर सिंह शेर सिंह।
हैं? आप बताइए क्या लगता है योगी सरकार कैसे लगे कैसे नहीं लगे, बताइए जरा खोल के बताओ।
बहुत घ, बहुत घटिया जो ये कह रहे हैं सब कुछ ठीक हो, मुझसे बाईपास सर्जरी बोला नहीं जा रहा बस।
अच्छा, तो तकलीफ है।
हाँ ठीक
अच्छा
ये भी मोदी जी के सताए हुए हैं।
हो।
अच्छा, क्या कह रहे हैं वो मोदी जी के सताए हुए हैं।
हाँ। अरे मैं किसी का सताया ना, पर बाकी है बेकार ही मामला।
अच्छा, क्या कह रहे हैं भाई साहब, आ जाइए।
हाँ।
हाँ आ जाइए, बताइए कौन कौन से मुद्दे में उत्तर प्रदेश चुनाव में हावी होने वाला है?
भाई साहब आप ये बतलाइए, दो हज़ार रुपये में है इसमें कौन सी बिल्डिंग खड़ी करें?
हाँ अच्छा, बड़ी रकम हो गई।
ये दो हज़ार रुपये के चक्कर में तो इन्होंने हमसे दस हज़ार ले लिए, ये आठ हज़ार तो और इन्होंने हमारी जेब से काट लिए, बिल्कुल नहीं चले गए।
हाँ अच्छा, आठ हजार जेब चले गए। हाँ
अब आप बताइए, जो सिलेंडर चार सौ रुपये का था आज बस साढ़े नौ सौ रुपये हो चुका है।
हाँ,
डीजल जो पचास साठ रुपये था आज सौ पार कर गया है। ठीक है जी। पचास कट्टा जो था खाद का पचास किलो का आज वो पैंतालीस किलो का हो चुका है।
तो प्रधानमंत्री एवं मुख्यमंत्री तो आपने ही चुना था, आप लोगों ने।
अजी गलती हो गई हमारी बहुत बड़ी है।
अच्छा
आपके इनका पूरा सफाया ही हो जाएगा, आपके नहीं बचेंगे ये।
अच्छा
ये अपने वादों पे बिल्कुल खरे ही नहीं उतरे।
अच्छा, पहले सपोर्ट किया होगा भाजपा को पूरा।
और हमारे यहाँ अजी जो किया है बस जो गलती हुई है सो हुई है, बार बार नहीं होगी।
हाँ अच्छा
आपके बिल्कुल जो है लोक दल का क्लियर चुनाव है।
अच्छा, कौन कौन से मुद्दे में लगता है कि यूपी चुनाव होने वाला आपकी बार, कौन कौन सा मुद्दा चलेगा?
ये जो मुद्दा चल रहा है इनका, ये जाट और मुस्लिम के जो लेके चल रहे थे, आपके ये इनके भ्रम जो है आपका इनका ख़त्म हो जाएगा।
हाँ अच्छा, जाट मुस्लिम कट गए।
बिल आपके जो है जाट और मुस्लिम सब मिलके एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं, आपके इनका कुछ नहीं हो पाएगा।
अच्छा
आपके भाजपा का यहाँ से सफाया ही होना है, बिल्कुल बिल्कुल होना है।
अच्छा अच्छा, पश्चिम यूपी से। अच्छा
हमारे विधायक ने तो यहाँ आके भी नहीं देखा कि भाई गांव-गांव जाके कम से कम मिल ले किसी से।
हाँ, क्या नाम था? कमलेश तिवारी, सैनी, कमलेश तिवारी सैनी।
कमलेश सैनी जी जी जी
तो सैनी जी आते वाते नहीं है?
जी बिल्कुल नहीं जी। हमारे तो एक रोड है यहाँ पे जो ग्राम जोगीऔंधा से राप्ती के बीच में मिलती है, उसको बनवाने के लिए भी इन्होंने ये कहा कि भाई साहब हमारे पास इसका बजट नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा बजट ही नहीं है।
जी अब भी दो बार मील से इसका प्रस्ताव हो चुका है, इन्होंने दोनों बार खारिज कर दिया कि पिछले बार ये बनवाई थी मील सोसाइटी से।
हाँ हाँ, तो विधायक जी जाके घर में पकड़िए भैया, बोला वोट वोट दे के आपको विधायक बनाया था।
अजी घर पे भी भाई साहब घर पे भी गए हैं, घर पे जाने के बाद भी उन्होंने ये कहा है कि हम मेरे बस की बात नहीं है, साहब मना कर दिया है।
अच्छा, साफ मना कर दिया। हाँ
सात सात सौ मीटर का टुकड़ा है जो पूरे एरिया को जोड़ता है।
हाँ, तो पूछे नहीं, पूछ विधायक जी पैसा कहाँ लगाए तो बताइए।
विधायक जी ने अपने मकान में लगाए, अपनी लड़की शादी में लगाए हैं, और क्या बुरा लगा दिया, मजा ले रहे हैं बिल्कुल।
अच्छा, पूरा लगा दिया। हाँ, खाता खाली हो गया।
खाता भाई साहब आप देखोगे, आपको अभी दिखाएंगे हम, यहाँ एक बिजली की लाइन है और बिल्कुल खंबा नीचे देखो आपके सामने नीचे है और पेड़ पे रुका हुआ है।
हाँ हाँ,
और हमने जई को भी कहा है, उन्नीस बारह पे भी कॉल किया है, इसकी कोई सुनवाई नहीं कर रहा है।
देखिए कैसे गांव की बातें रोचक होती है। कह रहे हैं विधायक जी का जो फंड का पैसा था वो उनके मकान में लग गया, उनकी बेटियों के शादी में लग गया। फिलहाल अकाउंट खाली है और 700 मीटर का जो रोड है वो भी नहीं बन पा रहा। हाँ चलिए चलिए, तमाम लोग और भी हैं, लेकिन बात तो लंबी चलती रहेगी। इस प्रोग्राम को यहीं पे ख़त्म करते हैं और चलेंगे आगे भी, आगे भी लगातार बिजनौर में दो तीन दिन रुके हुए हैं, लगातार आपको अलग अलग जगह से जाकर तस्वीर दिखाते रहेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।